हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि a प्लस बी का होल स्क्वायर के फार्मूले का आप यूज कैसे करेंगे। फार्मूला तो आप याद कर लेते हैं, ये सूत्र आप बहुत बच्चे याद कर लेते हैं, लेकिन जब उसका एप्लीकेशन की बात आती है तो उनको थोड़ा समस्या होती है। तो ऐसी समस्या ना हो इसलिए मैं एक क्वेश्चन लेके आया हूँ, जैसे यहाँ पे लिखा है फाइव प्लस थ्री का होल स्क्वायर। क्वेश्चन में लिखा रहेगा कि इसको आप फार्मूले के माध्यम से करिए, अन्यथा अगर इसको मैनुअली करना हो तो क्या करना है, फाइव प्लस थ्री को ऐड कर लीजिए, एट आ जाएगा, एट का स्क्वायर कर दीजिए, सिक्सटी फोर आंसर आ जाएगा, सब सब कर लेंगे। लेकिन जब फार्मूले का यूज़ करके करना होगा तो आपको यहाँ पे ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला लगा कर इसको सॉल्व करना होगा। तो फार्मूला अगर इसमें अप्लाई करते हैं तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, फाइव, और बी की वैल्यू हो जाएगी थ्री। अब आपको कुछ नहीं करना है, इसी फार्मूले में वैल्यू पुट कर दीजिए बस। क्या है, ए स्क्वायर यानी कि फाइव का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर है तो थ्री का स्क्वायर प्लस टू, ए की वैल्यू थ्री फाइव है और बी की वैल्यू थ्री है, ये हो जाएगा twenty five plus nine plus two five जा टेन प्लस टू फाइव जा टेन और इंटू थ्री थर्टी हो जाएगा। ठीक, अब इसको आप ऐड कर लीजिए, ऐड करके बताइए कॉम्बिनेशन में कितना होता है, ये कितना जाएगा सिक्सटी फोर। ठीक, तो आप जब क्वेश्चन को करते हैं, खुद करते हैं जब, तभी आपको प्रॉब्लम आपकी सॉल्व होगी। अगर क्वेश्चन आप देखते रहेंगे और कभी भी आपको आप क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे तो मैथमेटिक्स ऐसी चीज़ है, जब तक आप खुद नहीं करने वाले हैं तब तक आपको देख कर नहीं आने वाले हैं। जब आप कॉपी कलम लेके बैठेंगे, खुद क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, तब आपको पता चलेगा कि कैसे सॉल्व होता है। फोर प्लस टू का होल स्क्वायर, इसको भी फार्मूले से सॉल्व करना है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या हो जाएगी फोर और बी की वैल्यू हो जाएगी टू। ठीक, इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए तो फार्मूला होता है A square plus B square plus two A B. तो ए की स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी फोर प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा टू का power two plus two A into B four into two, तो हो जाएगा sixteen plus four, two two जा टू फोर जा एट इंटू टू सिक्सटीन, तो हो जाएगा थर्टी एट सॉरी सिक्स। ठीक है, थर्टी सिक्स आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। अब कैलकुलेशन पे विशेष ध्यान दिए, कैलकुलेशन में बच्चे कहीं मल्टीप्लाई में मिस्टेक कर देते हैं, कहीं एडिशन में मल्टीप्लाई कर देते हैं, कहीं ए और बी की वैल्यू में मिस्टेक कर देते हैं। ठीक है, तो ये छोटी छोटी बातें होती है जो आपको एग्जाम में ध्यान रखना होता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्या है, इसके पहले जो मैंने क्वेश्चन करवाए हैं दो क्वेश्चन आपको, उसमें A plus B whole square का फार्मूला मैंने यूज यूज करके आपको क्वेश्चन बताए हैं। इस क्वेश्चन में मैं आपको a minus b का होल स्क्वायर के फार्मूले का प्रयोग आप कैसे करेंगे वो बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन लिया है सेवन माइनस टू का होल स्क्वायर। तो सेवन माइनस टू यानी ए की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे सेवन और बी की वैल्यू हो जाएगी टू। ठीक, तो फार्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर यानी कि सेवन का स्क्वायर कर देंगे प्लस बी स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर कर देंगे माइनस टू ए यानी कि सेवन बी यानी कि टू, ये हो गया। सेवन सेवन जा forty nine plus four, two का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू या फोर ट्वेंटी एट आ जाएगा। ठीक, पहले आपको बॉडमास रूल से सॉल्व करेंगे तो पहले क्या करेंगे, ऐड करेंगे फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे। इसको आप सब्ट्रैक्ट करके बताइए कितना आता है आंसर, कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो देख रहे हैं आप कितनी आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। बस मैं आपसे यही कहूँगा कि आप फार्मूला पहले याद कर लीजिए, उसके बाद इसको अपने आप सॉल्व करिए। क्वेश्चन जब आप खुद सॉल्व करते हैं ना, तब आपको पता चलता है कि क्वेश्चन सॉल्व कैसे होता है। अगर आप सिर्फ वीडियो देखते रहेंगे या कोई और सॉल्व कर रहा है, क्लास में पढ़ रहे हैं तो क्लास में अगर आप सिर्फ देखते रहेंगे, कॉपी में नोट नहीं करना है, आपने सोचा कि हमको में तो देख लिया है, हमको आ गया, लेकिन जब आप परीक्षा में कॉपी में सॉल्व करने बैठेंगे ना, तब आपको समझ में नहीं आएगा कि ए की वैल्यू यहाँ पे प्लस में रखनी है, ए को सेवन रखना है, बी के माइनस में रखनी है या प्लस में रखनी है, वहाँ पे आप गड़बड़ कर देंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपको हेल्पफुल होगा आपके लिए। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कर दें, और चैनल पे पहली बार हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें। घंटी आप अगर प्रेस कर देंगे बेल आइकन को तो जब भी मैं नया वीडियो डालता हूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। इससे क्या होगा, आपकी कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी, सारी की सारी वीडियो आप तक पहुँच जाएंगी और आप देख पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इसको सब्सक्राइब जरूर करेंगे और पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लेंगे और वीडियो को लाइक कर देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के शेयर भी कर देंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.